इस गर्मी के मौसम में खासकर जो वर्तमान अभी का परिप्रेक्ष्य है, अचानक गर्मी में जो बढ़ोतरी हुई है, तापक्रम 44 डिग्री तक पहुंच चुका है और जो गर्म हवाओं का प्रकोप हो रहा है, इससे पशुओं के स्वास्थ्य पर काफ़ी प्रतिकूल असर पड़ता है। एक और जहां दूध उत्पादन में तो कमी आ ही रही है, अगर आप गर्मी के मौसम में खास करके अभी के मौसम में अगर उनके स्वास्थ्य पर ध्यान नहीं देंगे तो दूध के साथ साथ जो लू लगने की समस्या है, हाइपरथर्मिया, उनका तापक्रम, शरीर का तापक्रम 107, 108 डिग्री तक पहुंच रहा है और ऐसे में अगर तत्काल चिकित्सा न की गई तो उनकी मृत्यु भी हो सकती है। तो इससे बचाव के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है कि अपने गर्म हवाओं का प्रवेश अपने पशुशाला में अवश्य रोकें, खास करके ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ की पशु अधिकांश रूप से बाहर ही बंधे पाए जाते हैं, उनके लिए ये एडवाइजरी जारी की जाती है कि इस गर्मी के मौसम में यथासंभव 8 बजे 9 बजे के बाद अपने पशुओं को धूप में न रखें। अगर उनके पास पशुशाला है तो अच्छी बात है, अन्यथा किसी भी पेड़ के छांव के नीचे ही अपने पशुओं को बांध के रखें। अगर संभव हो तो अपने पशुशाला के गेट पर या जो दरवाज़ा है उस पर जूट का बैग या जूट का बोरा का की पर्दा लगा दें और उसे दो चार घंटे के अंतर पर पानी अगर उपलब्ध है तो उससे भिगाते रहें। इससे जो भी हवा का प्रवेश उनके पशुशाला में होगा तो वो ठंड होकर जाएगा और ठंडा होकर जाएगा, जिससे पशुओं के शरीर पर सीधी गर्म हवा का, का प्रकोप नहीं होगा।